हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Investing Gyan में, जहां पे हम लोग इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड आपको ज्ञान की बातें बताते रहते हैं। तो आज की वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं एक ऐसे फंड के बारे में जिसमें आप बहुत ही मिनिमम अमाउंट जमा करें और जब भी आप उससे पैसे निकालें तो एक अच्छी खासी रकम आपको मिल जाए, क्योंकि हर इंसान का एक सपना होता है कि कम लागत में ज़्यादा रिटर्न मिलने की। तो और आप लोग कंफ्यूज रहते हैं कि किस फंड में इन्वेस्ट करें, कैसे करें, तो इस वीडियो में आपकी सारी डाउट क्लियर होने वाली है। कौन सा फंड है, कितने पैसे जमा करने हैं और क्या-क्या चीज़ें आपको इसमें करनी पड़ेगी, कितना रिटर्न मिलेगा, पूरी जानकारी देंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले एक रिक्वेस्ट कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, अभी सब्सक्राइब कर ले, साथ साथ बेल आइकन भी दबा दे, जिससे कि आगे जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसकी जानकारी आपको मिल जाए। अब सबसे पहले इस फंड का क्या नाम है, ये जो फंड है ये है Baroda BNP Paribas multi cap fund direct growth. तो नाम तो आपको पता चल गया, लेकिन अब इसके कौन-कौन सी चीजें जो आपको अट्रैक्ट करेगी वो बताते हैं। सबसे पहले इसका रिटर्न, जैसा कि आप रिटर्न देख सकते हैं, जब से ये फंड स्टार्ट हुआ तब से लेकर अभी तक हर साल 15% से ज्यादा का रिटर्न दे रहा है और लास्ट के 5 सालों में भी 15% से ज्यादा का रिटर्न दिया है। बात करें लास्ट के 3 सालों की तो यहाँ पे 27 से 28% रिटर्न 3 सालों में दिया है इसने हर साल। लास्ट के सालों में मतलब एक साल पहले 22% का रिटर्न और लास्ट के 6 मंथ में ही 15% का रिटर्न दे दिया है। अब बात करते हैं इसके मिनिमम इन्वेस्टमेंट की, तो आप इसमें मिनिमम 500 रुपये जमा कर सकते हैं मंथली, और ए वन टाइम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो 5000 रुपये। इसके बाद इसके होल्डिंग्स की बात कर लेते हैं कि आखिर जो आप इसमें पैसे जमा करेंगे वो कहाँ कहाँ इन्वेस्ट किया जाएगा। तो ICICI bank, HDFC bank, Reliance industry, JB chemicals and pharmaceutical, Tata consultancy service यानी टीसीएस, ये टॉप 5 कंपनियां हैं जिनमें सबसे ज्यादा इस फंड के द्वारा इन्वेस्ट की जाती है। अब इसका फंड साइज कितना है, तो इसका फंड साइज 1804 करोड़ अभी तक हो चुका है, यानी 1804 करोड़। अब हम लोग रिटर्न की बात करते हैं। रिटर्न हम लोग 20% पे कैलकुलेट करेंगे और पैसे जमा करेंगे 899 रुपए। इस बेसिस पे देखा जाए तो 5 सालों में जो जमा राशि होगी वो 53,940 की होगी और रिटर्न आपको मिलेगा उनचालीस हजार पैंसठ। टोटल वैल्यू 93,005 रुपीज की हो जाएगी। यही 10 सालों में तो यहाँ पे 1,07,000 का इन्वेस्टमेंट होगा और 2,35,000 रिटर्न में टोटल वैल्यू 3,43,000 की होगी। 15 सालों में 1,61,000 का इन्वेस्टमेंट आठ लाख संतावन हजार का रिटर्न, टोटल वैल्यू दस लाख उन्नीस हजार। इसके बाद और आगे बढ़ते हैं, बीस सालों के लिए अगर किया जाए तो दो लाख पंद्रह हजार का इन्वेस्टमेंट, छब्बीस लाख रुपए आपको रिटर्न मिलेंगे और टोटल वैल्यू अट्ठाईस साढ़े अट्ठाईस लाख की होगी। फिर पच्चीस सालों में दो लाख उनहत्तर हजार का एस्टिमेट आपका इन्वेस्टमेंट और रिटर्न चौहत्तर लाख रुपए, टोटल वैल्यू सतहत्तर लाख। तीस सालों के देखा जाए तीन लाख तेईस हजार का इन्वेस्टमेंट और रिटर्न दो करोड़ छह लाख रुपए, टोटल वैल्यू दो करोड़ दस लाख हो जाएगी। यानी कि आप सिर्फ तीन लाख तेईस हजार रुपए या तीन लाख पच्चीस हजार रुपए जमा करके इस फंड से दो करोड़ तक का रिटर्न ले सकते हैं। लेकिन ये रिटर्न तब मिलेगा जब आप हर महीने आठ सौ निन्यानवे रुपए जमा करेंगे, साथ साथ रिटर्न आपको बीस परसेंट यहाँ पे अगर मिलता है प्रत्येक साल तो हो सकता है रिटर्न में थोड़ी कमी भी देखने को मिले, क्योंकि मार्केट जो होता है उस पर किसी का बस नहीं चलता, वो time to time up and down होता रहता है। ये चीज आपको पहले से पता होनी चाहिए, तभी आप शेयर मार्केट या म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करें। इस स्थिति में हो सकता है अठारह परसेंट भी हो जाए, उन्नीस परसेंट भी हो जाए, तो ऐसी संभावनाएं बनती है। लेकिन ऐसी संभावनाएं बनने के बाद भी आपके रिटर्न पे ज्यादा का प्रभाव नहीं पड़ेगा। जहां यहाँ दो करोड़ दस लाख दिख रहे हैं आपको, हो सकता है डेढ़ करोड़ एक करोड़ तक ये डाउन हो। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि बीस परसेंट के अलावा आपको इक्कीस परसेंट बाईस परसेंट भी मिल जाए, उस स्थिति में भी ये दो करोड़ से ज्यादा जा सकता है। तो दोनों संभावनाएं हैं, दोनों को देखते हुए आप इस फंड को सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर भी अगर जब भी आप इन्वेस्ट करने का plan बनाएं तो सबसे पहले खुद से सारी चीजों को समझ लें। उसके बाद अगर आपका कुछ डाउट रह जाए तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ले सकते हैं या हमें आप कमेंट कर सकते हैं। लेकिन इन्वेस्ट करने से पहले सारी चीजों को खुद से वेरीफाई जरूर कर लें। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दें।